इस वीडियो में दोस्तों आज हम देखने वाले हैं flipkart debit card EMI mobile kaise le सकते हैं, ठीक है। यानी कि दोस्तों फ्लिपकार्ट पर हम मोबाइल, कोई भी मोबाइल फ़ोन को ईएमआई में कैसे ले सकते हैं। मेरे पास काफ़ी लोग का कमेंट्स आता है, रिक्वेस्ट आता है कि सर हमारे पास जो है फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन है और हम उस एप्लीकेशन का यूज़ करके मोबाइल लेना चाहते हैं ईएमआई में। तो वहाँ पर वैसे तो मोबाइल लेने का दोस्तों आपको काफ़ी तरीके का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि दोस्तों आपको जो है आपको जो है क्रेडिट कार्ड से मिलता है, काफ़ी तरीके का ऑप्शन है मोबाइल लेने का। बट मैं इस तरीके में दोस्तों आपके पास क्या होता है कि कैश काफ़ी लोगों के पास नहीं होता है, ठीक है, कैश अमाउंट नहीं होता है। काफ़ी लोग होते हैं क्या करते हैं कि महीने भर काम करते हैं तो उनको जो है कुछ अमाउंट मिलता है। उन अमाउंट को अगर एक ही बार पैसे में इन्वेस्ट कर दें, वो लोग चाहते हैं कि हम जो है धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा हम करके जो है पैसे दें और कोई अच्छा सा मोबाइल फ़ोन हम ले पाएँ। जैसे कि दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आपको जानकारी नहीं तो मैंने जो है दोस्तों फिलहाल में ही दोस्तों आईफोन यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं आईफोन 15 प्रो मैक्स मैंने दोस्तों यहाँ पर जो है ये वेरिएंट मैंने लिया हुआ है दोस्तों ईएमआई में लिया हुआ है, ठीक है। और उसी तरीके का यूज़ करके मैं अभी आपको बताने वाला हूँ कि किस तरीके से जो है हम लोग ईएमआई में ले सकते हैं। अब काफ़ी लोग बोलेंगे कि सर आपने ईएमआई में लिया है, हम कैसे यकीन करें। तो अगर आप हमें दोस्तों इंस्टाग्राम पे फॉलो करते होंगे, इंस्टाग्राम पे दोस्तों अगर आप हमें जानते होंगे, इंस्टाग्राम को फॉलो करते होंगे तो आपको पता होगा कि वहाँ पर दोस्तों मैं हर अपडेट आपको मैं देता हूँ। अगर अभी तक फॉलो नहीं करते तो जाइए फटाफट से इंस्टाग्राम पे आप आज से ही दोस्तों फॉलो करना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको हम पूरा प्रोसेस बताते हैं स्टेप बाय स्टेप कि किस तरीके से दोस्तों आप आईफोन नहीं, ठीक है, नॉर्मल से यहाँ पर मैं बात बता रहा हूँ, यहाँ पर मैं सिंपल से यहाँ पर एक नॉर्मल यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि आईफोन आप यहाँ पर जो है आईफोन भी ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि दस हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार, अट्ठारह हज़ार, बीस हज़ार का कोई भी मोबाइल फ़ोन मैं ले पाऊँ तो आप ये ले पाओगे, ठीक है। चलिए मैं पहले सबसे पहले मैं आपको अपना my order में जा करके दिखा देता हूँ कि मैंने ईएमआई का यूज़ करके मैंने दोस्तों मोबाइल लिया हुआ था, मैंने एक दोस्त को यहाँ पर जो है गिफ्ट किया हुआ था। तो उसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर क्या करेंगे, अकाउंट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है प्रोडक्ट जो मैंने दोस्तों यहाँ पर डिलीवर करवाया है, देख सकते हैं आप हमारे स्क्रीन के सामने। यहाँ पर दोस्तों हमारा जो ऑर्डर है दोस्तों डिलीवर हो चुका है, जैसे कि दोस्तों आप हमारे स्क्रीन के ऊपर में देख पा रहे होंगे। एंड यहाँ पर दोस्तों मैंने जो है काफ़ी पहले यहाँ पर ऑर्डर किया था, तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ऑर्डर किया था तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है मोबाइल था दोस्तों वो ईएमआई में था, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको पहले कंफर्म कर देता हूँ क्योंकि दोस्तों ये सारा चीज़ जो है आपको कोई नहीं बताता, खुल के आपको नहीं बताता है। मैं आपको यहाँ पर पूरा बता रहा हूँ कि ये मोबाइल जो मैंने लिया था वो मैंने ईएमआई का यूज करके मैंने लिया था। और आप लोग भी दोस्तों ईएमआई का यूज करके कोई भी मोबाइल फ़ोन खरीद पाओगे, बस आपके पास दोस्तों नॉर्मल सा एटीएम कार्ड होना चाहिए, ठीक है। तो फ्लिपकार्ट के ऊपर दोस्तों हम एटीएम कार्ड का यूज करके आज हम मोबाइल लेने वाले हैं। आप लोगों ने दोस्तों क्रेडिट कार्ड का यूज करके तो लिया होगा, लेकिन आज हम एटीएम कार्ड का यूज करने वाले हैं। तो कैसे करने वाले हैं चलिए शुरू करते हैं और आपको पूरा प्रोसेस बताते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले दोस्तों आपको जाना है प्ले स्टोर में और फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को सबसे पहले सर्च करके अपडेट कर लेना है।
अब दोस्तों फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन हमारे पास आ चुका है, जिसको दोस्तों मैं देख सकते हैं मैंने यहाँ पर जो है ऑलरेडी पहले से यहाँ पर मैंने जो है अपडेट कर लिया है। तो यहाँ पर हम इसको क्या करने वाले हैं कि जस्ट यहाँ पर दोस्तों हम इसको जो है ओपन के ऑप्शंस पे हम क्लिक करते हैं। इस तरीके से ओपन में क्लिक करते हैं। अब क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो भी मोबाइल फ़ोन लेना है वो आप यहाँ पर सर्च करेंगे। जैसे कि यहाँ पर मैं दोस्तों आपको दिखा देना चाहता हूँ कि जो भी मोबाइल फ़ोन आप यहाँ पर लेना चाहते हैं, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल रहा है, देख सकते हैं सर्च का। आपको दोस्तों यहाँ पर सर्च में जाना है और यहाँ पर दोस्तों आप लोग जो है सर्च के ऑप्शंस पे क्लिक करेंगे। तो आप दोस्तों कौन सा मोबाइल लेना चाहते हैं, जैसे कि नॉर्मल सा मैं दोस्तों ओप्पो का कोई मोबाइल यहाँ पर मैं आपको सर्च करके दिखा देता हूँ, जिसका दोस्तों बजट जो है पंद्रह से सोलह हज़ार के बीच में होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखते हैं ये जो है पंद्रह से सोलह हज़ार के बीच में फाइव जी मोबाइल है। सॉरी यहाँ पर दोस्तों वन प्लस का ये सेट आ चुका है, जिसका दोस्तों रेंज यहाँ पर देख सकते हैं कितना का रेंज है भाई, यहाँ पर सोलह हज़ार नौ सौ रुपये, सत्रह हज़ार के लमसम मोबाइल है ये। तो इस मोबाइल को लेने के लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा, जो भी मोबाइल आपको लेना है सर्च करना है, नॉर्मल से यहाँ पर जाकर सर्च करेंगे और आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है, हल्का हल्का स्क्रॉल करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं एक्स्ट्रा, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों एक्स्ट्रा, तो यहाँ पर दोस्तों देखते हैं तीन हज़ार अठहत्तर रुपये ऑफ यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। उसी के नीचे दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना है और इस वाले पेज में आना है। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जहाँ मैं जहाँ पर मैं जो ये सर्कल बना रहा हूँ वहाँ पर आप ध्यान देना, यहाँ पर दोस्तों लिख करके आ रहा है no cost EMI from, यहाँ पर दोस्तों देखते हैं सोलह सौ छियालीस रुपये पर मंथ ईएमआई, ठीक है। ईएमआई दोस्तों आ रहा है, तो उसके लिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले व्यू प्लान के ऑप्शंस पे हम क्लिक करेंगे, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर इस चीज़ को सर्च करना होगा कि मोबाइल फ़ोन जो है ईएमआई के लिए एलिजिबल है या नहीं है, ठीक है, तभी जा करके आप आगे बढ़ना, नहीं तो आपको ऑप्शन ही नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे दोस्तों, व्यू प्लान के ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे इस तरीके से। अब व्यू प्लान में दोस्तों क्लिक करने के बाद हमारे सामने दोस्तों काफ़ी तरीके का इंटरफेस आ चुका है, जो दोस्तों नो कॉस्ट ईएमआई के लिए एलिजिबल है। लेकिन दोस्तों हमें जो है एटीएम कार्ड का यूज करके मोबाइल लेना है, तो हम यहाँ पर इसको क्या करेंगे दोस्तों, कट करेंगे और कट करने के बाद दोस्तों आपको जो है अपना एसएमएस बॉक्स को ओपन करना है, क्योंकि दोस्तों आपके एटीएम कार्ड के ऊपर आपका एलिजिबल, आप एलिजिबल हैं या नहीं है, ये चीज़ दोस्तों आपको सबसे पहले चेक करना होगा, ठीक है। और चेक करने के लिए आपको नॉर्मल से सबसे पहले तो आपको काम करना होगा दोस्तों, आपको अपना एसएमएस बॉक्स को आपको ओपन करना होगा। यहाँ पर दोस्तों एसएमएस बॉक्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना और आपको दोस्तों अपना एसएमएस बॉक्स को ओपन करना है। और सबसे पहले दोस्तों आपको एसएमएस बॉक्स में आपको टाइप करना है। क्या टाइप करना है दोस्तों, आप यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं, यहाँ पर मैं आपको लिख के भी बता रहा हूँ फाइव सेवन, ठीक है, उसके बाद दोस्तों फिर से फाइव सेवन, उसके बाद दोस्तों फाइव। ये दोस्तों आपको नंबर जो है अच्छी तरीके से नोट कर लेना है। और आप नीचे दोस्तों मुझे कमेंट करके बताइएगा आपके पास दोस्तों कौन सा बैंक का एटीएम कार्ड है, एचडीएफसी का है, आईसीआई का है, या जो भी बैंक का दोस्तों होगा, एसबीआई का होगा, सेंट्रल का होगा, केनरा बैंक का होगा, या दोस्तों सिटी बैंक, जो भी बैंक का आपके पास दोस्तों एटीएम कार्ड है, नीचे मुझे कमेंट कीजिएगा। और आपको दोस्तों इसी नंबर पर आपको जस्ट यहाँ पर क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना है इस तरीके से। क्लिक करने के बाद दोस्तों देख सकते हैं हमने यहाँ पर जो है काफ़ी बार मैसेज किया हुआ है। मैंने वीडियोस के लिए मैंने मैसेज किया था, सबसे पहले मैंने चेक के लिए मैसेज किया था।
और यहाँ पर दोस्तों आपको अपने एसएमएस बॉक्स को यहाँ पर टाइप करना है। यहाँ पर आपको दोस्तों लिखना है, क्या लिखना है वो मैं आपको लिख के दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर आपको लिखना है डी, यहाँ पर दोस्तों डी सी, उसके बाद यहाँ पर ई एम आई। अब आपको यहाँ पर दोस्तों इस चीज़ को आपको यहाँ पर लिखना है इस तरीके का, जो आप यहाँ पर टेक्स्ट देख रहे हैं दोस्तों आप हमारे मैसेज के ऊपर इसी, इसी टेक्स्ट को आपको लिखना है और आपको यहाँ पर दोस्तों सेंड के ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है इस तरीके से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास सेंड का ऑप्शन आ जाएगा, आपको सेंड के ऑप्शंस पे क्लिक करना है इस तरीके से। आपका मैसेज दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर जो है सेंडिंग होना स्टार्ट हो चुका है और आपको थोड़ा सा वेट करना। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है थोड़ा सा आपको वेट टाइम लगेगा और यहाँ पर दोस्तों आपके पास एक रिप्लाई में मैसेज आएगा, तो उसके लिए हम वेट करते हैं। फाइनली दोस्तों देख सकते हैं रिप्लाई में मेरे पास मैसेज आ चुका है। दोस्तों देख सकते हैं congratulations your has been eligible to available and EMI from HDFC bank debit card. अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं हमारे पास जो है एटीएम कार्ड है एचडीएफसी बैंक का, जिसके लिए दोस्तों हम यहाँ पर एलिजिबल हो चुके हैं और मेरे को दोस्तों यहाँ पर जो है कॉन्ग्रेचुलेशंस का मैसेज आ चुका है। अगर ये मैसेज आपको आता है तभी जाकर के दोस्तों आप एटीएम कार्ड का यूज करके आप दोस्तों मोबाइल ले पाएंगे। अगर आपके पास दोस्तों मैसेज इस तरीके का नहीं आएगा तो कैसा आएगा, चलिए देखते हैं। अगर आपके पास दोस्तों नहीं आता है तो आपके पास ये इस तरीके का एक मैसेज आएगा, sorry you are not eligible, यानी कि दोस्तों आप जो है एलिजिबल नहीं है। अगर आप एलिजिबल नहीं रहते हैं दोस्तों तो आप जो है एटीएम कार्ड का यूज करके कोई भी मोबाइल नहीं ले पाते हैं। अगर आप एलिजिबल हो जाते हैं तो आपको सिंपल सा बाय के ऑप्शन पे क्लिक कर और यहाँ पर दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा, देख सकते हैं इजी इंस्टॉलमेंट ईएमआई, आपके दोस्तों फ्लिपकार्ट पे ऑटोमेटिक आ जाएगा, उस पर आपको क्लिक कर। तो यहाँ पर मुझे दोस्तों देख सकते हैं एचडीएफसी बैंक का डेबिट कार्ड के लिए दोस्तों मैं, मैं एलिजिबल हूँ, तो यहाँ पर मेरा कार्ड आ चुका है, नो कॉस्ट ईएमआई, इसमें क्लिक। यहाँ से दोस्तों प्लान को चूज करेंगे और चूज करने के बाद दोस्तों जो भी आपका मोबाइल फोन होगा यहाँ से दोस्तों आप अपना एटीएम कार्ड का दोस्तों नंबर डालेंगे, एक्सपायरी डेट डालेंगे, मंथ डालेंगे और डालने के बाद दोस्तों आपका जो है ओटीपी आएगा और आपका पेमेंट दोस्तों डेबिट कार्ड से कटेगा, आपके बैंक से एक रुपये भी नहीं कटेगा और आपका मोबाइल ऑर्डर हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप फ्लिपकार्ट के ऊपर मोबाइल ऑर्डर कर सकते हैं, जो प्रोसेस मैंने दिखाया यही एक सही तरीका था, बाकी कोई तरीका नहीं है।